Hi friends, myself Javed Nabi. Currently I am working as a planning engineer civil under Ircon International Limited. आज हम यहाँ पे बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं, that is cutting length of chair bar. जो हमारी Chair bar होती है उसकी कटिंग लेंथ हम किस तरीके से निकालते हैं, आज हम यहाँ पे इन डिटेल डिस्कस करने वाले हैं। मेरी आप लोगों से एक पर्सनल रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पर नए हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, अपने फ्रेंड्स तक भी पहुंचाया करो। सबसे पहले मैं आप लोगों के साथ कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स डिस्कस करूंगा Chair bar के बारे में। ये जो Chair bar होता है ये कहां कहां पे हम यूज करते हैं। इसका यूज हम double mesh combined footing, double mesh isolated footing में यूज करते हैं। राफ्ट फाउंडेशन के अंदर इसका यूज किया जाता है और स्लैब के अंदर इसका हम यूज करते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन जो यहाँ पे आता है स्टूडेंट्स को कि ये Chair bar हम यूज क्यों करते हैं। अगर आपको यहाँ पे विजिबल होगा, ये हमारे पास एक स्लैब है, इस स्लैब के अंदर हमने कुछ इस तरीके से एक Chair bar लगाई है। इस Chair bar का फंक्शन क्या है, जो बॉटम में रेनफोर्समेंट है और जो टॉप में रेनफोर्समेंट है ये इनको अपनी पोजीशन पर रखता है। दूसरा पॉइंट मैं आपको यहां पे बोलने जा रहा हूं, जब हम यहां पे काम करते हैं, जब यहां पे स्लैब की कास्टिंग होगी तो उस टाइम पे क्या होता है, यहां पे लेबर वगैरह काम करते हैं तो ये स्टील रेनफोर्समेंट डिस्टर्ब होता है। इस स्टील रेनफोर्समेंट को अपनी पोजीशन पर रखने के लिए हम क्या करते हैं, Chair bars का यूज करते हैं, ताकि जो टॉप मैश है वो अपनी पोजीशन पर रहे, बॉटम मैश तो अपनी पोजीशन पर है ही। नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं हम, ये जो Chair bar है इस Chair bar को आपको कुछ इस तरीके से बनाना पड़ता है। आप यहां पे देख सकते हो ये जो पार्ट है Chair bar का इसको हम लेग बोलते हैं, सेकंड लेग इस साइड है, ये जो पार्ट है इसको हम हाइट बोलते हैं और जो टॉप पार्ट है Chair bar का इसको हम हेड बोलते हैं। अगर हम यहां पर डबल मेश फुटिंग के अंदर इसको एग्जीक्यूट कराने की कोशिश करेंगे, आप लोगों को समझ में आ जाए, ये इसका लेग है, ये हाइट है। हाइट आप किस तरीके से निकालोगे, जो आपके पास क्रॉस सेक्शन रहता है उससे हम हाइट निकालेंगे, वो हम अभी देख लेंगे। उसके बाद ये आपके पास सेकंड लेग है। इसका मेन फंक्शन होता है जो बॉटम में रेनफोर्समेंट होता है, जो बॉटम मैश होता है उसको ये सेपरेट करता है टॉप मैश से। अब हम यहाँ पे चलते हैं कैलकुलेशन पार्ट पे, प्लीज ध्यान से समझना। सबसे पहले हम यहाँ पे देखेंगे Chair bar को साइड पे कैसे यूज करना होता है। जब आप बॉटम में रेनफोर्समेंट डालते हो, सबसे पहले आप शॉर्टर स्पैन में रेनफोर्समेंट डालते हो, उसके बाद आप लॉन्गर स्पैन में रेनफोर्समेंट डालते हो। तो ये जो Chair bar का लेग होता है ये आपके शॉर्टर स्पैन के रेनफोर्समेंट पर रेस्ट करता है, ये बात आपको याद रखनी है। उसके बाद ये हाइट आपको कैलकुलेट करनी है, उसके बाद आपको हेड कैलकुलेट करना है, उसके बाद ये लेग आपको कैलकुलेट करनी है। वो हम यहाँ पे देखेंगे। ये मैंने एक सेक्शन लिया है डबल मेश आइसोलेटेड फुटिंग का, इसका मैं आप लोगों के साथ in detail bar bending schedule calculate किया हूं, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप जाके वीडियो देख सकते हो। तो सबसे पहले हम यहाँ पे समझेंगे कि हमने क्या किया है। यहाँ पे हमने इस तरीके से Chair bar का यूज किया है, इस तरीके से।
आपको क्या याद रखना है, Chair bar का जो मिनिमम डायामीटर होता है वो 12 mm होता है। ये पॉइंट आपको याद रखना है, जो minimum diameter of chair bar होता है वो 12 mm होता है। और यहाँ पे फुटिंग का शेड्यूल दिया गया है। फुटिंग के शेड्यूल में आपको क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट्स याद रखना है, एक तो आपको याद रखना है जो हमें शॉर्टर साइड में रेनफोर्समेंट डालना है उसका डायमीटर क्या है और उसकी स्पेसिंग क्या है। यहाँ पे 12 mm का डायमीटर आपको यूज करना है शॉर्टर साइड में और 100 mm सेंटर टू सेंटर स्पेसिंग पे। जो लॉन्गर साइड है फुटिंग का, बॉटम में आपको जो रेनफोर्समेंट यूज करना है 12 mm का बार यूज करना है 100 mm सेंटर टू सेंटर स्पेसिंग पे। अब हम टॉप रेनफोर्समेंट की बात करते हैं। टॉप रेनफोर्समेंट में आपको क्या करना है, 12 mm का बार यूज करना है 150 सेंटर टू सेंटर स्पेसिंग पे। ये वैल्यूज आपको याद रखने हैं, ये हमें मदद करेंगे Chair bar की कटिंग लेंथ कैलकुलेट करने में। लॉन्गर साइड में आपको कितना mm का बार यूज करना है, 12 mm का बार यूज करना है 150 सेंटर टू सेंटर स्पेसिंग पे। अब हम यहां पे चलते हैं मेन इंपॉर्टेंट कैलकुलेशन पे। फर्स्ट स्टेप, फर्स्ट स्टेप में हम कैलकुलेट करेंगे लेग। ये जो लेग है इसकी हम लेंथ कैलकुलेट करेंगे। किस तरीके से आपको कैलकुलेट करना है, फार्मूला क्या है, twice spacing of bottom main bar. जो आपने बॉटम में मेन बार डाला है उसकी जो स्पेसिंग है उसको मल्टीप्लाइड बाय करना है 2, प्लस क्या करना है, 2 इंटू ट्वेंटी फाइव आपको प्लस करना रहता है। तो यहां पे हम वैल्यूज पुट करेंगे, 2 इंटू बॉटम की जो स्पेसिंग है मेन बार की वो है 100 mm सेंटर टू सेंटर, मैंने यहां पे 100 पुट किया है, प्लस ट्वाइस 25, ये वैल्यू आपके पास आता है 250। ये जो लेग है इसका जो वैल्यू है ये 250 mm आपके पास आ गया। अब हम यहाँ पे बात करेंगे हाइट, हम कैलकुलेट करेंगे। हाइट किस तरीके से आप कैलकुलेट करोगे, आपके पास डेप्थ है यहाँ पे 500, ये आपके पास डेप्थ है। आपने क्या किया, डेप्थ में से आपको क्या करना है, क्लियर कवर आपको माइनस करना है, टॉप से भी क्लियर कवर माइनस करना है, बॉटम से भी क्लियर कवर माइनस करना है। फुटिंग के केस में 50 mm क्लियर कवर होता है, वही मैंने यहाँ पे लिखा है twice clear cover minus diameter of main bar. यहां पे आपको क्या करना है, मैंने आपको अभी अभी बोला है, ये जो Chair bar होता है जो आपका मेन बार बॉटम में रहता है उसके ऊपर ये लगता है, इसलिए हमें क्या करना होता है, मेन बार का डायमीटर माइनस करना होता है जो बॉटम में लगता है, minus diameter of both top bars. यहां पे आप देख सकते हो एक टॉप बार हमारा इस तरीके से जा रहा है, दूसरा टॉप बार लॉन्गर स्पैन में जो आपको यहाँ पे डॉट नजर आ रहा है, तो दोनों टॉप बार्स का आपको डायमीटर यहाँ पे माइनस करना है। यहाँ पे हम वैल्यूज पुट करेंगे, जो डेप्थ है फुटिंग की वो है 500 minus twice clear cover, clear cover आपके पास 50 है, माइनस ट्वेल्व, ट्वेल्व क्या है आपके पास diameter of bottom main bar, यहाँ पे diameter of bottom main bar 12 है, Minus diameter of both top bars. यहाँ पे आप देख सकते हो टॉप रेनफोर्समेंट डिटेल्स है, 12 mm आपने शॉर्टर साइड रेनफोर्समेंट माइनस किया है, लॉन्गर साइड रेनफोर्समेंट आपने फिर से 12 mm माइनस किया है। यहाँ पे हम वैल्यूज पुट करके यहाँ पे हमने कैलकुलेट किया है, ये जो वैल्यू आपके पास आता है 364 mm, ये आपने निकाली है ये हाइट। अब हमें क्या कैलकुलेट करना है, अब हमें कैलकुलेट करना है हेड। यहां से लेके यहां तक ये जो हेड है हमारे पास, इसको हमें कैलकुलेट करना है। हेड किस तरीके से हम कैलकुलेट करेंगे, फार्मूला याद रखना है, twice spacing of top main bar. जो आपने टॉप में मेन बार डाली है इसकी स्पेसिंग आपको लेनी है। उसके बाद आपको क्या करना है, प्लस इसमें करना है ट्वाइस फिफ्टी, ट्वाइस फिफ्टी आपको इसमें प्लस करना रहता है। इसका भी आपको मैं थोड़ा सा यहाँ पे लॉजिक समझाता हूं। जो हमारा मेन बार होता है आपको क्या करना रहता है, 1 2 3, फॉर एग्जांपल 100 mm स्पेसिंग है यहाँ पे 100 mm, तो आप क्या करोगे, जो आपकी चेयर होगी ट्वाइस स्पेसिंग करोगे, यानी 100 mm यहाँ से और यहाँ से, तो ये टोटल आपके पास 200 mm ही आएगा। लेकिन आपको क्या करना रहता है, इससे आगे ये 50 mm यहाँ से लेना होता है और इससे आगे ये 50 mm यहाँ से लेना होता है। वही मैंने यहाँ पे किया है ट्वाइस 50। इसको कैलकुलेट करने के बाद आपके पास जो वैल्यू आता है वो आता है 400 mm। उसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पे फोर्थ सेटअप में टोटल Cutting Length हम कैलकुलेट करेंगे। सबसे पहले मैं इसको यहाँ पर रब कर लेता हूं। अब हम यहाँ पे टोटल Cutting Length कैलकुलेट करेंगे, यहां से लेके पूरा यहां तक हम ये Cutting Length कैलकुलेट करेंगे। आपको क्या करना है, एक लेग इस साइड है, दूसरा लेग इस साइड है, इसलिए मैंने ट्वाइस लिया है। टू लेग्स हमारे पास है, ड्राइंग पे भी आपको शो कर रहा होगा। लेग की जो लेंथ है वो हमने निकाली है अभी अभी, वो है 250 mm। यहाँ पे हम लेग की लेंथ लेंगे 250 mm प्लस ट्वाइस हाइट, हाइट हमने निकाली है यहाँ पे, यहाँ से लेके यहाँ तक जो हाइट है हमारी वो है 364 mm। यहाँ पे मैंने ट्वाइस हाइट लिया है क्योंकि यहाँ से भी आपको हाइट लेनी है और यहाँ से भी हाइट लेनी है, इसलिए मैंने यहाँ पे ट्वाइस हाइट लिया है। प्लस हेड, यहाँ से लेके यहाँ तक ये हमारे पास हेड है, तो यहाँ पे हमें क्या करना है, यहाँ पे हमें बैंड डिडक्शन करना है, बैंड डिडक्शन। तो हमारे पास कितने नंबर ऑफ बैंड्स है, एक बैंड हमारा यहाँ पे है, दूसरा बैंड हमारा यहाँ पे है, तीसरा जो बैंड है हमारा यहाँ पे है, चौथा बैंड यहाँ पे है। 4 नंबर ऑफ बैंड्स हमारे पास है, इसलिए मैंने यहाँ पे 4 लिया है। 90 डिग्री बैंड है, 90 डिग्री के लिए हम 2D माइनस करते हैं, D is diameter of bar. जो हमारा क्रैक बार है इसका जो मिनिमम डायमीटर हमें लेना है वो है 12 mm। तो यहाँ पे हमने वैल्यू पुट किया है 12 mm, इसको हमने यहाँ पे कैलकुलेट किया है, जो आपके पास वैल्यू आता है वो आता है 1532 mm।
ये आपने निकाली है टोटल कटिंग लेंथ। इसी तरीके से अगर आपको स्लैब के केस में निकालना होगा तो स्लैब का भी आपको ये सेक्शन दिया होगा। अगर आपको राफ्ट फाउंडेशन के लिए निकालना है तो राफ्ट फाउंडेशन का भी सेक्शन आपके पास गिवन होगा ड्राइंग पे। अब हम यहाँ पे मेन पॉइंट की बात करते हैं कि नंबर ऑफ चेयर बार्स आपको कितने यूज करने हैं। ये एरिया पे डिपेंड करता है। एरिया स्क्वायर मीटर में आपको लेना है, एक स्क्वायर मीटर में एक चेयर बार यूज करना है आपको, एक स्क्वायर मीटर में एक चेयर बार यूज करना है। सबसे पहले आपको एरिया निकालना होगा फुटिंग का, तो उसके हिसाब से आप एक स्क्वायर मीटर में एक चेयर बार यूज करोगे। आई होप यहां तक आपने पूरा एंजॉय किया होगा लेक्चर को, आपने अच्छे तरीके से समझ लिया होगा। मेरी आप लोगों से एक पर्सनल रिक्वेस्ट है, प्लीज वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, अपने फ्रेंड्स तक भी पहुंचाया करो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज, थैंक यू।